चलो स्टार्ट करें चलो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हमारा सब्जेक्ट जिसका नाम है फिरनेशनल मानेज्मेंट एकनोमिक्स फिरन्स अब वैसे तुम मेरे को लग रहे हैं मेरा मैक्सिम्म लोग से पहले मिलना हुआ है पर कुछ-कुछ नया चैरा भी है आप किती ल चलो अब देखो जब कॉस्ट का पहला क्लास था तो मेटके पहला आधा हंट अपना तारीफ किया था एक सेशन में एक ही वार करता है तो वापस अपना तारीफ नहीं करने वाले हम रंजन बस ध्यान रखना अब देखो हमारा सब्जेक्ट है फिनाशनल मानेज्मेंट चिछ सब्क्रक्राहणा प्लस करता 파ंगार करें अगरीशन मानेज्मेंट अपनेज्मेंट को कही समय है और अगला एक प्राविक का टनेड़ है आप पता है क्या आने वाला है म्याकर अग्रान। Macro Economics, जैसे कि शाहिए तुम लोग यह चैप्टर का नाम सुनावा होगा, एक है National Income, एक है Money Market, एक है International Trade, एक है Public Finance, तो 4 चैप्टर हमारा Economics का रहेगा, और कुछ मिलाकर 10 चैप्टर रहेगा Financial Management का, तो 60 मार्क्स पहले हम लोग फड़ा-फड़ कम्ट्रीट करेंगे, इसके आद ह सब कुछ को स्टार्ट करने के पहले, दो मिनट का अब इसक बैग्राउंड कि सब्जेक्ट में हम लोग को पढ़ना क्या है, ठीक, आचे एक सिन, जो लोग से हम फर्स्ट टैप्टर मिल रहे हैं, एक वर बस हम बतायाता है, हम थोड़ा ना स्ट्रिक्ट है, बाकि लोग मज हमारे subject का राम, financial management, अब बिखर देखे इसमें पढ़ना क्या है, तुम लोग कुछ नहीं रहे हैं, खाली चुकिछ आप सुनना, subject का राम है, financial management, अब देखे जो वर्ड है, financial management, इसके अन्दर में दो वर्ड है, एक है financial, एक है management, और एक बात बताते हैं, एक से और नक से, और क्लास 11-12 के अंदर में BST, या फिर क्या होता था Commerce, उसके अंदर में Word Management सुनावा है, कोई मेरा को बताएगा Management का मतलब क्या, Management का मतलब? Manage करना, वाह, और क्यों था Management का मतलब क्या? Best Use of Resources, और बोलो क्या? क्या? किसे से काम निकलवाना, बहुत अच्छा, और मतलब क्या? Planning, Organizing, Staffing, Directing, Controlling, Coordination, यह सब वर्ड किसका दियावाए है? एक मिनिट किसका? हेंरी फियॉल, अब यहां पर बहुत सरा वर्ड आया Management का मतलब, अब हम बनाते है Management का मतलब क्या है, जो सबसे अच्छा आंसर दिया वो था वो, Management का मतलब क्या है, Manage करना, जह मिला एक हतम, Management का मतलब क्या है, Manage करना, क्वेश्चन होता है क्या, अब जैसे Example, आज तुम लोग अना FM का पहला क्लास था, तो तुम लोग देखो अना आज पहला क्लास में लोगो बहुत कुछ मैनेज करना पड़ा, जब तुम लोग यहां पर आया, तुम लोग सबसे पहले बाहर में ID काट चेक किया गया, हाँ, मलब कल से चेक होगा, सबसे पहले तुम लोग अबहर में ID काट चेक किया जाएगा, इसके आज तुम लोग यहां पर बिठाया गया, बताया, मलब वो गाइड किये न, यहां लड़की लोग बैठो, यहां पर गर्ल्स, ठीक है, कुछ लोग का पता था इसलिए, इसके बाद सारा सारा सिस्टेम को अन होना हुआ, इसके बाद आना हुआ रंजन का, फिर रंजन आया, माइक उठाया, और जैसी माइक उठाया, उसके ब हम जाते हैं, घूमर करने के लिए ऐसे इंवेडेशन है था, अब देखो, आज अब डिली शादी का सीजन चलता है, और आज कलना शादी का सीजन लंबा बहुत लंबा चलता है, वह एक शादी क्या होता है, दस दिन फंक्शन शूरू हो जाता है, यह सब को भी मैनेज करना पढ़ता है, तो दो ले हुआ हो, हम लोग के सब्डिक पर इस सब पढ़ता है, नहीं, यहाँ पर हम लोग को मैनेज करना सीख रहा है, क्या चीज को, फिनैंशल रिसूर्स को, यहाँ पर मेरे को मैनेज करना सीख रहा है, क्या चीज को, फिनैंशल रिसूर्स को, मेरा अगल तुन लोग अपना बात कर रहा हम पैसा के लिए नहीं पढ़ाता है एक मिनट एक मिनट यह जो भूल है फीज क्यों दिये आ यह पूर्वस लोग का कहा हुआ है कि मतलब गुरु दक्षिना देना जरूरी है और अगर बैचा सिल किसी को लग रहा है कि हम पैसा के लिए पढ़ पैसा कमाना आसान है पर एक वार पैसा आ गया उसको धंग से मैनेज करना और ज्यादा डिफिकल्ट चीज है बहुत लोग कमाते हैं पर प्रक्षिन उठते हैं क्या वो अपने पास धंग से मैनेज कर पाता है बिल्कुल नहीं एक्जाट वो चीज को मैनेज करना सीखना है इस पर्टिकुलर सब्जक्त है अब एक आखरी बात आ मालूना मेंगे बिजनस स्टार्ट करना है और पूरे सब्जक्त में हम लोग जानेगे क्या अर्म नहा बिजनस स्टार्ट करने के लिए चाहिए पैसा तो एक प्यसा कहा से ले रहा है आरे हम पत्वारे हैं कहां से लेकर आए वह दुशाइड करता है और एक और पैसा आगया यह कहां पड़ लगा यह दूजाइड करता है यानि श् 데ए पूरे की पूरे सब्स्च के अंदर के दो चीज जानेंगे, एक पैसा कहां से लेकर आए, पता है इसको अंग्रेज में बूलते हैं, procurement of fund, वर्ट सुनें बच्पन में, procurement of fund, और एक और fund आ गया, इसके वाद मेरे इसको धंग से यूज करना है, इसको क्या बोलते हैं, utilization of fund, यानि पूरे subject में हम लोग जानेंगे, कि पैसा कहां से लेकर आए, और कहां पैसा लगाए, हम चाहेंगे, दो सवाल का जवाब आप लोग खुद दे, पैसा वहाँ से लेना चाहेगा, पैसा जहां से लेकर आना चाहेगा, जहां मेरा खर्चा ज्यादा से यादा रहे है, कम से कम, यानि minimum cost, और पैसा वहाँ लगाना चाहेगा, जहां पर मेरा return maximum है, तो यह return आ रहा है, maximum खर्चा लग रहा है, कम से कम, तो जैसी दोनों चीज़ हम साथ साथ कर दिया, मेरा profit बढ़ता है गाना, तो यह कारण है, हम लोग financial management पढ़ते हैं, आ मेरे एक छोटा सा और आखरी बात, चाह लगता है, यह सारा decision, आ एक company के अंदर में, आवा का top management लेता होगा, यह आवा का clerk लेता होगा, ऐसे नहीं, बुलो obviously top management, आ यह call लेना चाहेगा top management, आ सिंसी decision लेगा top management, पता है, इसलिए इसको हम लोग चाह बूलते है, managerial activity, आ यह यानि यह career, च्या लगता है, यह security guard का है, च्या लगता है, clerk लोग का है, तुमको है तो हम, हम in general बूले है, security guard का है, आ यह काम किस का रहेगा, top management का, यह काम किस का रहेगा, board of directors का, और बाकि जो accountant लोग है, यह जो clerk लोग है, वो लोग देखेंगे, आप हो क्या रह है, थिक, आ तो मेरा insurance financial management क्या है, एक ऐसा managerial activity, आ जिसके द्वारा हम लोग क्या करेंगे, financial resources को manage करेंगे, normal basic बात खटम, अब एक काम करते हैं, हम लोग लोग सीधा पहला chapter start करेंगे, cost का पहला दिन बनाना सीखेंगे, cigarette, आ आज कुछ वाट सीखेंगे, तो नशीडी रोगए, वहाँ cigarette सीखेंगे, यहाँ गांजा सीखना है, आज क्या सीखेंगे, वो जानते हैं, दो मिनट बाद, आएक काम करते हैं, पहले लिखते हैं, दो शाब्द, वहाँ, सर एक वाट जितना बोले, एक वाट प्रीज रिपीट कर दीजिए, मेरा आप जस्ट अन हुआ है, आदित्या, ठीक है आदित्या, बाद में तुमको अलग से फोन में संदाता है, चलो, चलो एक काम करें, पहला लिखते हैं, फिनाशनल मैनेजमेंट, अरज मैनेजीरेल, अक्टिविटी, फेस नियुका साफूसराइशनल में दिखें और दिखेंट रिखेंट, अब आपके लिखता है है, फ्यूचर में धीराँ देस अब का मजाएगा है, जाओ ठाब ओंचर क्षण और मेरा फैनाशनल गहां पाड़्यांग मेंचरा किशना काकु है मैंट अछार्ड चाहर का परियोग करेंगा यह एक्जांट और इस इन्हों नहीं ने कहा था आपका नाम क्या है रिया इसाट उचाहर Financial management is a managerial activity which deals with planning कुछ यादा नहीं से वोड सुना वा Class 11, 12 BSc Commerce Henry Fayol यादा नहीं वो इंसान जो हमाले लाफ कुछ इतना सुन्दर मना कर गया था विच दिल्स विद प्लानिंग और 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 विच दिल्स विद प्लानिंग कॉमा और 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 रगेंग यहापे खली चार Financial Management is a managerial activity विजल स्विच चार वर्ड Planning, Organizing, Directing and Controlling The Financial Activities of an Enterprise यानी मेरे को प्लान करना है कि Financial Activity को कैसे मैनेज करे कैसे और और जार्गनाईज कैसे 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 कंट्टूल करे the financial activities of an enterprise. अगला प्षिशन उठता है financial activity में आता क्या है दो चीज़? तुम भी पताएगा financial activity में दो चीज़ क्या था? एक decision लेना है पैसा कहां से? procurement of fund और मेरा अगला क्या था? utilization of fund जैने मेरा financial activity में आएगा दो चीज़ एक पैसा कहां से लाए? अगला पैसा कहां लगाए? तो अगला लिख था है financial activities primarily include कोई बात नहीं, पहाद कोई बात नहीं, अभी हम भी just अभी शुरू किया है financial activities primarily include procurement of fund procurement of fund यानी पैसा कहां से लेकर आए? and effective utilization of fund कि पैसा वहाँ लगाओ जहां पे ढंग से effective भी हम लगा पै and effective utilization of fund तुम लोगो शाहिद आज मेरे handwriting थोड़ा बेटर लग रहा होगा अब एक काम करते हैं एक सुंदर साना चार्ट टाइप का बनाते हैं और फिर सीधा हम लोग अपना पहला चैप्टर स्टार्ट करते हैं आज जैसा जो लोग अभी कॉस्ट का क्लास कर रहे थे लास्ट चात्मास दिन में तुम दोग देखाऊगा हम बहुत जबर्दस incentive बटा था पूरा बर्सा दिया था जो राइट आंसर दिया जो राइट आंसर दिया आएक काम करते हैं आज तुम लोग पहला एक घंटा थोड़ा ध्यान देना आज जो फॉस्ट वनार में पढ़ाएगा वह वापस यहां पर बुला कि किसी से पूशेगा राइट आंसर देने वाले को मिलने वाला है एक स्पेशल इंसेंटिव दो हजार नहीं एक घंटे पढ़ाने का दो हजार लुड़ दाएगा में आपको स्पेशल इंसेंटिव देखते हैं क्या आँ चलो बेकाम करना यहां पर लिखता आप बीचों बीच आस्पेक्स ऑफ फिनाशल मैंजमेंट बीचों बीच लिखना आस्पेक्स ऑफ फिनाशल मैंजमेंट को मिलाकर है दो लिखना आस्पेक्स ऑफ फिनाशल मैंजमेंट और मेरा दो आस्पेक्स ऑफ फिनाशल मैंजमेंट का पहला है प्रोक्यूर्मेंट ऑफ फंड मेरा अगला है utilization of fund मेरा पहला है procurement of fund मेरा अगला है utilization of fund नौर्मल बात अब देखे तुम लोगों accounts का कितना सुन्दर ग्यान है एक और imagine करें ये मेरा balance sheet ठीक मेरे को एक बात बताओ जो procurement of fund है यानि पैसा कहां से लेके आना है तुम तो लाइबरीटी के कौन एक भूल जो लाश्मी क्या बुला एक बताओ ज़रा अपने आप आप balance sheet के कौन से side में लिखते है और पैसा कहां पे लगाना है ये कौन से side में लिखते है asset side यानि पैसा कहां से लेकर आए equity share या preference share या debenture या loan लाइबरीटी side हो गया पैसा कहां लगाए fixed asset में land में, building में, machine में या investment करे ये asset side हो गया पताओ इसको बोलते है sources of fund इसको बोलते है application of fund source कहां से आया application कहां पर लगाए तो मेरा procurement के bracket में लिखते है that is sources of fund मेरा utilization के bracket में लिखते है that is application of fund मेरा पहला है sources of fund मेरा अगला है application of fund ठीक अब तुम लोग या विरको answer देना पताओ ये side हो गया मेरा library side, ये side हो गया मेरा asset side library side को बाढ़ सकते हैं दो पार्ट में एक long term, एक रहेगा short term आज जो मेरा asset side है इसको भी बाढ़ सकते हैं दो पार्ट में एक रहेगा long term, एक रहेगा short term चुले भी काम करें जरह दोनों को बाटे और example तुम लोग से पूछेगा आज यहां बाढ़ते हैं दो पार्ट में इधर भी बाढ़ते हैं दो पार्ट में ये मेरा long term short term यहां रहेगा long term और यहां रहेगा short term यह क्लास में कितने लोग stock market में थोड़ा बहुत interest रखते हैं चुलो कुछ लोग रखते हैं हाँ थोड़ा बहुत इसमें सीखने मुलेगा ठिक मेरा पहला question उठता है यह जो मेरा liability side है इसमें long term है एक है short term कोई कोई लाइबरीटी side को imagine करो और imagine करके बता हो मेरा long term क्या रहेगा short term क्या रहेगा और जब भी बात करेंगे हम लोग हमेशा बात करेंगे company के भी point से तुम लोग तो एक company के अंदर में long term पैसा कहां से आया मेरा पहला है equity share अगला बूलो क्या preference share अगला बूलो क्या debenture अगला बूलो क्या बैंक से long term loan यह हो जाएगा सारा का सारा long term पैसा जो मेरा short term liability है वो क्या होता है current liability current liability का दूदर एक्जमपल दो मेरा पहला creditor अगला बूलो क्या bills payable outstanding expenses bank order यह सब कुछ तो यह काम करते है long term के example क्या है जब पैसा लेकर रहेंगे long term से आइदर आएगा equity share चलो पहला लिखते है equity share जाली कराएंगे preference share जाली कराएंगे debenture जाली कराएंगे bank से long term दोन ठीक ठीक है ना ठीक है ना ठीक है ना अरे बोलो यह है मेरा long term liability मेरा अगला question उठता है short term liability क्या होता है current liability जस्ट दो मिनट पहले तुम दो example दिया था मेरा पहला है creditor मेरा अगला है bills payable मेरा अगला है outstanding expenses बस यह दो तेन example बहुत है चलो डान अब देखो एक और मेरा पैसा आ गया long term या short term से अब यह पैसा आने गाद मेरा को कहीं लगाना है जब लगाएंगे वो आइदर लगाएंगे long term asset में या लगाएंगे short term में एक second कोई मेरा को देखाएंगा long term asset के example अब लाइंड हो गया बिल्डिंग हो गया मशीन हो गया यह नहीं इस शॉट बोले फिक्ससेट आ अगला बताव मेरा और long term के example क्या अब मेरा क्या रहेगा long term investment तुम लोगा पढ़ावे अब यार हो गया इंवेंट्री हो गया cash and bank हो गया या प्रिपेट हो गया यह सब तो यह काम करते हैं long term में example क्या है और सबसे पहला है हमारा विक्ससेट अब मेरा अगला क्या है लॉंग टर्म इंवेश्मेंट है ठीक जो मेरा short term asset है वो क्या रहेगा current asset इसके अदर में क्या आने वाला है जैसे मालो डेटर हो गया यह मालो inventory हो गया यह मालो cash and bank हो गया यह मालो बीर हो गया बस यह सब कुछ अब यह वाला से पैसा लिए यहां पर पैसा लगाए पताए जहां से ही पैसा लेकर आएंगे मेरा एक मात्र उदेश है जिदर से भी रुपया लेकर आएंगे उसमें मेरा एक मात्र उदेश है पैसा वहां से लेकर आओ जहां पर मेरा cost क्या लगने वाला है minimum तो मेरा यहां पर objective क्या रहेगा to minimize cost पैसा वहाँ से लेकर आए जहां पर मेरा उद्धिश्य क्या रहेगा अपने cost को कम से कम करदा और पैसा वहाँ लगाएंगे जहां मेरा उद्धिश्य क्या रहेगा return को maximize करदा इधर में objective क्या रहेगा to maximize return ठीक है यहां तक आज यानि सोचो जो हमारा टॉप मानेजमेंट है कितना मेहनत करता है वो यह डिसाइड करता है कहां सो रुपेल आए ताकि खर्चा कम लगे आज यह डिसाइड करता है कहां रुपेल लगाए ताकि रिटार्न मैक्सिमम है अब जैसी यह दोनों अब्जिक्टिव एक साथ पूरा करेगा अब जैसी दोनों अब्जिक्टिव एक साथ पूरा करेगा आटमाटिकली इसका प्रॉफिट क्या हो जाएगा मैक्सिमम तो जैसी दोनों को जोड़ेंगे क्या हैगा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जैसी दोनों देशे को एक साथ पूरा करेंगे क्या जाएगा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन ठिक अब मेरा बेसिक इंट्रोडक्शन का आखरी लाइन फिर सीधा चलते हैं में चैप्टर में अब रुको आप पहले लिख लिया सब कच्छारों पर जरा देखें तुम दों कितना अच्छे सुना हैं पहला बात क्या हुए है हां निया हम सबसे पूछ रहे हैं आ मेरा पहला बा पहला प्लाइनिंग ऑर्गनिजिंगिं डिरेक्टिंग और कंट्रोलिं पढूश draining कौन सा है अक्टिविटी और फिनेशन अच्शल आक्टिविटी में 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 आने वाला है दो चीज़? पहला प्यर्नेंट पर question उटता है क्या FM को पढ़ने का main objective profit maximization है बिल्कुल नहीं financial management को पढ़ने का सबसे important primary soul undisputed सबसे important objective profit maximization करना नहीं है इसका सबसे बड़ा उद्देश्य है wealth maximization और मेरा अगला question उटता है wealth का मतलब क्या wealth का मतलब यह हुआ अब सुनो economics आता है micro economics demand supply आता है थोड़ा यह क्या पी रहे है यह हमको इस ब्लू कॉंडी पक्का हमको बेर जैसा कलर दिखा उना क्लास में कॉंड पीता है अब सुनों आप सुनों आप मालो मालो अब दो मिनिट के लिए थोड़ा अब एकोनोमिक सा घ्यान लगाना मालो एक वर के लिए मैजन करो मेरे कंपनी का नाम है आरायल मेरे कंपनी का नाम है और मालो तुम लोग सब पता है कौन है मेरे कंपनी का शेयर होल्डर जब तुम लोग मेरे कंपनी के अंदर में पैसा इंवेस्ट किया था इस सोच में किया था इस चाहत के साथ किया था कि पहला साल के एंड मेना डिविडेंट तुम लोग को चाहिए पांच रुपया पर शेयर अब थोड़ा भुद्धी लगाओ और मालो मेरे पहला साल में जबर्दस प्रॉफिट कमाया तो क्या लगते हैं चोटा मोटा देगा या अच्छा देगा अच्छा देना चाहेगा जब अच्छा लोगा तुम लोग से पूछ नहीं बेगा रहे हैं आँ मालो तुम लोगा चाहता था पांच रुपया डिविडेंट पाना पर भाई हम इतना जबर्दस तरीका से बिजनस चलाया है इतना मस्त वल्द प्रॉफिट कमाया है कि तुम लोग को हम डिविडेंट 5 की जगा पता पांच रुपया तुम लोग चाहत था पर हम दिये साथ और हम एक बात बताता है जब भी किसी का जो चाहत होता है अगर हम उसको पूरा करें पांच नहीं साथ रुपया दिया तो जैसे इसको साथ रुपया मिलेगा यह जाएगा बजार में आँ यह जाएगा बजार में और बजार में जाके हल्ला करेगा अब बजार में जाके हल्ला करेगा अब बजार में जाके हल्ला करेगा अपने फ्रेंड्स को बोलेगा अपने फैमिली को बोलेगा अपने रिलेटिव्स को बोलेगा यार पता है पता है हम लोग नहीं कंपनी मे कर एक शंद बड़ेगा जो सप्लाइव कम हैं दिदेवार curse गिरेंगा या बड़ेंगा और प्राइस बढ़ेगा ये और खुश होगा बूलेगा वाह क्या कंपनी है एक तो डिविडेंट जो पांच की जगा था वो सात रुपया दिया अगला जिस रुपय में हम इस कंपनी के शेर को परचेज किया था ये प्राइस भी बढ़ रहा है यानि एक तो इसको को पढ़ने का एक मात्र उदेश है जो शेह होल्डर है ना इसके वेल्थ को मैक्सिमाइज करता है अगर बीच में का इप्यों आय था पेटीयम का अग्या लगता है वो पेटीयम का आई प्यों लोगों को माला माल कर दिया या कंगाल कर दिया अब उस केस में पता है पेटीयम वाला बिचरा उस अच्छे उद्श के साथ आया था कि लोग का जो वेल्थ है इसको ज्यादा से ज्यादा करेंगे पर अनफॉर्चुनेटली वो क्या क्या शेह होल्डर के वेल्थ को खदम कर दिया तो यह सई तरीका नहीं था अगला अगला एक आ अगला बूलने का मतलब क्या है एफम के अंदर में हमारा फिनांस मैनेजर या फिनांस डिरेक्टर हर वैसा कदम उठाएगा जिसके द्वारे कंपनी के शेह प्राइस मैक्सिमम हो तुम लोग नाम सुना है विजय मालिया और वो किसका वो है और किंग फिशर तुम लोग हिए तुम लोग 2008 में बन्ड हो गया था अच्छा हां नी सौरी ने हो गया था हो गया था हो गया होगा यह संथी र१ा संहा प्रौन स्काइन सुमें प्वल्यूर मैं अ ऑडिटर पभूरू सी और हम उस समें पी डयूलो सी में की और हमनें किया थे माना हमको आइडिया वो क यह पता है शेहहलडर के वेल्ट को बढ़ाने का बहुत तरीका है जिसमें अच्छा प्राफिट कमाना आँ जैसी अच्छा प्राफिट पते का तुम्हारे एक्सपेक्टेशन पूरा हुआ न वो पार हुआ और अगर पार हुआ तुम अपने गाउं में जाएगी जाके तो अगर बैचास तुम लोग अभी बड़ा हो और कोई तुम लोग से पूछे कि बताओ financial management को पढ़ने का primary objective क्या है तो भूल से भी मत बूलना profit maximization मेरा financial management को पढ़ने का primary objective क्या होता है shareholder का wealth को maximize कर ला ठिक आ यह होता कैसे ही हम दोग जरूर जारेंगे धीरे-धीरे बीच पर हम सत्यम स्कैम के बारे में आपको शॉट में बताएंगे तो बहुत बेटर समझ में आएगा कि इसमें हुआ क्या था तुम लोग यह सब जाने में इंट्रेस्ट है scam और क्या हुआ कैसे हुआ आप पादा है आप चुले काम करेंव राव ऐखिर पर नीचे लिख सेएंट है ऑसी यहां पर लिख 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 से हैं एक तो एजिसे फॉर फॉरा होगा यहां इस चुलिय नहीं पर अभगते हैं ensure प्रङमरी आप्जेक्तिव वेल्थ माक्सिमाइजेशन ठीक है यहां तक तो यह था हमारा बेसिक ज्ञान स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला चैप्टर यह जो चैप्टर है जिस दिन से एफेम बना था उस दिन से लेके पिछले टर्म तग हर टर्म में एक्जाम में आया है और आएगा और यकीन मानों यह दुनिया का सब तीजी चैप्टर है जरा है काम करना पहला चैप्टर का नाम लिखता लेवरेज यह शायद ना कोई एक बोर्ड में था 11-12 में था ना लेवरेज कौन से बोर्ड में था बिंगॉल बोर्ड में था ना और भी शायद कोई बोर्ड में था भीहार बोर्ड में था क्या IAC CBSC में इस अब नहीं है क्या वो लोग इस से उपर उठ चुक है चले एकाम करना ज़रा पहला लिफा चैप्टर का नाम है लेवरेज सबसे पहले इसमें पढ़ना क्या है topics to be covered सबसे पहले इसमें पढ़ना क्या है topics to be covered पहला topic हम लोगो पढ़ना है calculation of calculation of doll DOL calculation of doll DFL and DCL पहला topic हम लोगो पढ़ना है calculation of doll DFL or DCL next हम लोगो पढ़ना है impact of preference dividend impact of preference dividend on leverage तीसरा topic हम लोगो पढ़ना है trading on equity पहला पढ़ना है calculation of doll DFL, DCL अगला है impact of preference dividend on leverage और तीसरा है trading on equity trading on equity शायद सुनावे न BST में है चलो यह chapter गया भढ़ने अब एक काम करते हैं एक normal ना तुम लोगो पांच मिनिट के चीज़ सुनाते है एक story type का वो सुनते चलना पता ही नीच लेगा chapter खतम हो जाएगा अब सुनो अब एक काम करते हैं example लेकर चलते हैं मेरा favorite company not IDC FMA मेरा favorite company है R.I.L. R.I.L. जिसने कहा Ranjan thank you so much Ranjan Industries Limited आज है ठीक है अब सुनो जैसे cost के अंदर में हम लोग लेकर चले थे cigarette बनाना तुम नों बताओ धंक से बताना FMA क्या बनाना सीखना है पेट्रोल एक काम करते हैं वहाँ पर तो cigarette के example लिये थे तुम खुब्चे में न तुम को लशे सिखा देंगे अगला FMA में हम लोग एक काम करते हैं बनाना सीखते हैं एक बहुत यह अच्छा चीज जो आप लोग हर एक जन के जीवन में सुबसे शाम काम आता है वो है मोमो मोमो सुबसे शाम खाता है वो है पेन तुम तुम दुखी है सिख्रेटे से मैं इतना इंट्रेश्ट के सब सुबसे था चुले काम करते हैं बनाना सीखते हैं पेन अमालो रंजन इंडश्री इस डिमेटेट क्या है एक पेन मैनिफैच्छर अब जो हम रेट्स के लिखे गा ना तुम लोग मत लिखना शुप चाप खाली सुना सुन सुनौ में एक मिन एकप्रीश सुना है अब भाई मेर को बनाना है पेन पर पेन तो बनाएंगे तब जब पहले मेरे पास होगा पैसा कि आप मेरा पहला क्वेश्चन उठता है कि आजन के पास पैसा है एक वर एक्जांपल लेकर चल रहे है निया निया मैं अभी आये है निकल ने के लिए क्या रंजान के पास पैसा है नाई और रंजान को यहां पैसा you एक यह कust कि अभी रोग दूसरे मिले आप आप का नाम क्या है उआश और याश की बिल्यु वाले अक्षित इक मिला हम लुगको अभिरूप एक草 यश एक मिला अक्ष एक और ना पहले में नोंको पकड़क लेके आया नवी की तीज ऊ's करेंगे अभिरूप और यश के एक और सुनना अच्छे सुनना हम गए अभी रूप और यश्च के पास हम अभी रूप और यश्च मेरको ने नया बिजन शुरू करना है पेंद बनाने का उसके लिए चाहिए मुझे पैसा क्या दोगे आ यह लोग पुछा है बताइए कितना रुपय लगेगा हम अभी रू साल क्या देंगे पापी दुनिया अभी तक पैसा दिया नहीं बोलता है आप क्या देंगे हम ना सुनो ना अब अभी रूप है इसको ना थोड़ा वैसा है वह समझा है कैसा है थोड़ा वूस टैप कहिए ठीक इसको पसंद आः ये बोला कि देखिए उेक्वीटी उेक्वीटी न अच्छा साउंड कर रहा है पहले हिए एक्वीडी शेयर क्या हम पहले बता भेए तुम मिरा को कितना रुपीया देगा? हम आपको देंगे 6,00,00, विजए बता इज-ई noite सुनो अगर तो यह पें आपיס पैसा दिये तो तुम company के एक तरह के उनर हो गया हरे क्लाइन सुनना अगर कोई एक्विटी शेर के द्वारा पैसा दिया वह एफेक्टिवली स्कंपनी के एक तरह का उनर हो गया यह वह भूला हम उनर बन जाएंगे हम बना जितना प्रॉफिट आया सम मेरा हम बना हाँ जितन को रिस्क लेना पसंद आए हम बनेंगे ओनर हम आपको देते हैं 6 लाग अब अगर यह मेरे को दे रहा है 6 लाग रुपया तो पताए इसके गेंशने में इसको क्या देने वाला है 60,000 एक्विटी शेर अड़ रेट रुपीस 10 इच फिर रहे हैं यहां तक अरे बोलो ना अब अगला बारी आया है यश का आयश बोला बताए दूसरा तरीका क्या है पैसा देने का हम बोला डिबेंचर बोला डिबेंचर एक तरह का क्या है हम बोला अगर तुम मेरे को डिबेंचर के द्वारा पैसा देता है तो यह तरह का लून है डिबेंचर के पूछा, interest rate क्या, हम भूला 10%, अब अगला दो question, यह मेरे से पूछ रहा है, तर इसका जवाब मेरे भीहाफ में तुम दोग देगा है इसको, देखो उसको, जवाब दो, यह मेरे से पूछा, माल लिजे, कोई साल में, कोई साल में, कोई साल में, जबरदस वाला profit हो जाए कोई साल में जबरदस वाला profit हो जाए क्या मेरे को 10% से ज़्यादा मिलेगा नहीं मिलेगा बोला अगर माली ये कोई साल में loss हो गया तो 10% तो मिलेगा मिलेगा नहीं मिलेगा आ भली profit हो या loss हो इसका अगर fix किया है 10% इसको क्या मिलने वाला है 10% आज यह नहीं बोलता है यह नहीं मेरा एक तरह का कोई रिस्क नहीं है हम बोला है आपका कोई रिस्क नहीं है हर एक लाइन समझना हर एक शब्द में तुम कौन है मेरा अगला है डिबेंचर चार लाख रुपया दिया इसके अगेंश्ट में पकड़ा रहा है तेन पॉसिंट डिबेंशर आपका नाम क्या है यश भाई 6 लाख मिल गया अभी रूप से 4 लाख मिल गया हमारे यश से 10 लाख रुपया आ गया और एक वार रंजन को पैसा मिल जाए तुम लोग कोई अच्छा नीज वह सकता ने मेरे ली है एक सरु लोग दाओ अर एक वार रंजन को रुपया मिल जाए आप पैसा डवल क्या बात है बोले एक वार रंजन को रुपया मिल जाए फिर वो जबर्दस अच्छा बिस्नस करने वाला है बाई पैसा आ गया है पर मेरे को बनाना है पेन रस्ते में थोड़ी बनाएंगे हम रस्ते में थोड़ी बनाएगा मेरे को चाहिए एक जगा और जगा लेने पता हैं किसके पास जाने वाला है आपके पास आपका नाम है अक्षित तुम दोगों पता नहीं अक्षित कौन है औ मेरे को चाहिए इससे एक जगा इसके बहुत जगा है जगा है जगा है मेरे को चाहिए इससे जगा ये मेरे को दिया बोला ये वाला जगा प्यूस कर लो अब यस वह अक्षित यां अक्षित से हम ले रहे हैं जगा मैं इसे बाइद बटा बहुत बड़ा जगा चाहिक आप नम्हें पचास थाज़ार 50,000 per month यानि साल का आता है 6 lakh अब obvious होता है यही जो बुलेगा हम तुरंट थोड़ी मान जाएगा हम इसके साथ negotiation किया इन्होंने कहा 6 lakh रुपया साल का हम negotiation के बाद finalize किया 3 lakh रुपया साल का negotiation यह 23 lakh पर एनम हम जो देने वाले हैं rent का भाई पैसा आगया जगा आगया अब रंजन बनाता है पैन अब तुम दों को मेरे को कुछ नहीं करना मेरा खाली लाश पर प्रॉफिट कैल्कुलेट कर देना आया यर्वन आया यर्वन मालों पहला साल में पता है मैंने कितना पैन बना कर बीचा है 10,000 पहला साल मैंने सुबह से शाम मेहनत किया 10,000 पैन बनाया और बनाकर बीच रहे हैं पता है हर एक पैन हम कितना बीचता है 100 रुपे में वर्ड क्लास पैन है ऐसा पैन जो हाथ में आप चलना शुरू हो जाए ऐसा पैन है एक सीर तुम लेगी ना पैन तुम लेगी ना तुम लेगी ना सुन लिया जौन मिल गया चुप बो जवघव कि आमालो मेरा पेला लाइन मेरा सेल वैल्यव आने वाला है और एक पैन को बेचे 100 रुपे में तुम दो एक काम करो ना एक और इनकर statement complete करवाना फटा-फट खाली calculation करके एक को बेचे 100 में एक का 100, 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 पतब 10,000 पेन को बेचे sale value क्या आने वाला है, 10,000 लाद, तो मेरा sale value क्या आया, 10,000 लाद, पर भाई बेचेंगे तो तब पहले उसको बनाए होंगे, और बनाने के लगता है direct material, अब थोड़ा याद करना cost को, आप बनाने के लिए क्या लगता है direct material, क्या लगता है direct labor, क्या लगता है direct expense, क्या लगता है factory overhead, मार लो हर एक पेन को बनाने का लगता है 60 रुपया, मार लो हर एक पेन को बनाने का लगता है 60 रुपया, तुम लोग एक बात तो यानि यूनिट के बढ़ने के साथ साथ यह खर्चा बढ़ेगा घबराओ मत अब हर एक पैन को बनाने का लगेगा साथ तो जैसे इसे पैन जदा बनाएगा खर्चा बढ़ेगा बताओ इस को क्या बुले अफिक्स बुले बाइब को बुले मेरा विरिबल कोस्ट और सेल म 6 लाग अब देखे तो लोग कोस्ट कितना याद है सेल माइनस वेरिबल कोस्ट मेरा कंट्रिबिशन आने वाला है 4 लाग आप कोई मेरा को देखा कंट्रिबिशन में हम लोग क्या माइनस करते हैं माइनस करते हैं फिक्स कोस्ट एक मिनट कोई बताओ ये तीनों के अंदर मे यह तीरों के अंदर में मेरा fix cost कौन सा है जो अक्षित का rent है यह मेरा fix cost है हाँ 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 आते है पहले एक वर यह वाला तो fix cost है मेरा rent क्या है fix cost एक पेंद बनाए या ना बनाए हजार बनाए या 10 लाग बनाए मेरा rent लगने वाला है 3 लाग माइनस किये है fix cost तीन लाग अब देखो क्या बचा है एक लाग पता है इसको हम लोग क्या बूलते है एक वर्ड जो होता है E B I T एक मिनट वापस बलो कैसे बता रंजन ने बताया है रंजन पहले ही सब कुछ बता दिया तो वापसे fees किस चीज़ का लिया है मेरा E B I T आया है एक लाग एक सेन E B I T क्या था Earning Before Interest and Tax अब देखो जैसी E B I T आया दूरन दोड़के आभी रूप मेरे पास बोलते है ये पैसा मेरा हो गया क्या आम उना रूप ये है Earning Before Interest and Tax तुम दो बताओ Earning Before Interest and Tax से में पहले क्या माइनस करें इंटरेस्ट माइनस करेंगे अब माइनस करना है इंटरेस्ट कोई मेरे कोता है का इसको तो पैसा दे दिये इंटरेस्ट इन दोनों में किसको मिलने वाला है अभी रूप को या यश को यश को कोई बताओ Interest का माउंट कितना मेरा 4 लाख रूपे का लून था 4 लाख रूपे का लून था इस पे Interest रेट है 10% 4 लाख का 10% कितना आने वाला है 40,000 माइनस करते हैं Interest 40,000 आप को ये गेस करो इसका नाम क्या आई आने वाला है EBIT में से आई गया आई ये क्या आने वाला है EBIT ये आएगा 60,000 EBIT Earning Before Tax अब वापस आएगा भी रूप बूले 60,000 मेरा नाई भाई दुनिया में जो करना है करो पर लास्ट डे जरूर एक इनसान आएगी उनका नाम है मूदी जी आएगे मूदी जी और आकर तुम लोग से पूछाएंगे आएगे उनका स्टाइल बड़ा मसता है भाईयो बहनो मेरे प्यारे दोस्तों मित्रों आएगे बाद में बुलेंगे बताओ देश का बला होना चाहिए या नहीं सब बोलेगा होना चाहिए ला टैक्स दे और तुरंट वो टैक्स देकर चले जाएंगे अब एक वार के लिए अच्छा नहीं बूलना चाहिए था नहीं वैसे मूदी जी ग्रेट है मतलब मतलब हुज रिस्पेक्ट हुज हुज फैन मूदी जी और दिदी दी बहुत अच्छी है दिदी का कोई मुकामला थोड़ी है ए देखो तुमों के से में उल्जाओ मत बिरको चले बीटी से माइनस करते हैं टैक्स मालो एक वार के लिए इमाजिन करो इंडिया के इंदर में टैक्स चल रहा है पचास परसेंट अगजांपल दे रहे हैं ताकि कैल्कुलेच्छय आसानी से हुए ए गजांपल में पचास परसेंट अच्छा लगता है मालो वार टैक्स लगता है 50 अच्छेंट तुरे बर्छाट कमाए थे साथ हजार अगजास परसेंट टैक्स दीये अब जो लाश्ट में profit बचा पता है इसमें किसका अधिकार है हमारे owner का कोई बता है किए ये तीनों के अंदर में owner कौन है अभिरूप अब last day हम बुलाए अभिरूप को अभिरूप को आजा आ लाश्ट में बुलाए अभी रूप को अभी रूप को बुलाए हम बुला देखो भईया पहला साल खत्म आपके पैसे का मैं ने सद उप्यों किया बुला बताईए मिरे को कितना रिटर्ण देने वाले हम बुला भई आप तो उनर है जो लाश्ट में बचा हूँ आपका ये मिरे से बुचा बताईए लाश्ट में क्या बचा हम बुला ये देखें इंकम स्टेट्मेंट आपके लिए बचा है 30,000 रुपया अब पताई ये पूरा इंकम स्टेट्मेंट को धंग से स्टड़ी कर रहा है अब अगला दो-चार मिनट ध्यां दे रहा है धंग से स्टड़ी कर रहा है बुला अच्छा आप मिरे को दे रहे हैं 30,000 हम बुला हाँ बुला मेरे दोस्त यश को हम बुला 40,000 अब ये मेरे को बुला यश आपको कितना रुपया दिया हम बुला 4 लाग आप इसको कितना देने वाले हैं हम बुला 40,000 बुले पक्का बुले आपको 4 लाग दिया आप 40,000 दे रहे हम बुला येस बुले हम आपको कितना दिया हम बुला आपने मिरे को दिया 6 लाग कितना देने वाले हैं हम बुला 30,000 बुले कहा का इंसा आप तो ओनर है ओनर बुले भड़ में गया ओनर बाद में मिरे को 4 गंदा गंदा गाली दिया तुमको इसमें इंट्रेस्टे कौन सा आ ये मिरे कुछ चार गंदा गंदा गाली दिया आ मिरे को बहुत गंदा अदा आवास सुना है बोला भाड दे गाली दे अगले साला के और दे गे हम बोला सुन तुम निकल यहां से अगले साल देखना हम क्या करने वाला है बोल आपसे कुछ नहीं होगा हम बोल अगले साल देखना और तुम लोगों पता है अगर कोई रंजन को सुना कर चले जाए रंजन क्या करता है हुआ एक रखतै रोध एक मत्यारत Almighty चैलेंज कर दिया तो तम लोगों पाता हुँ रखता है श्याम को पनाएंगे राद भर पेंद बनाएंगे, सुबर से शाम पेंद बनाएंगे खाली हैं पेंद बनाएंगे और मेरा कोई उद्श ही नहीं है खाली मेरे को इसको गरत प्रूफ करणा है अब लगाना बुद्धे मेरा इस चैप्टर का आखरी लाइन, तुम दो लेगा बहुत पेंद बनाएंगे पता है पहला साल बनाया था 10,000 अगले साल सीधा बनाएं है 20,000 सीधा पेंद हो गया डबल सीधा पेंद हो गया डबल अब तुम दो क्या मेरे ले इंकम स्टेप्रेंट पूरा कर पाएगा एक बावदो पेंद हुआ डबल तो मेरा सेल वालू भी हो जाएगा डबल सुचो ना एक पैन को बेचे सौ में तो बीस तदर पैन कितना बिखेगा आ बीस तदर इंटू सौ कितना आएगा बीस लाक अब हम शौर एक लास में बैटा हरिजन कैल्कुलेशन शुरू कर दिया बोलो पते क्या सोच रहे है पैन एग तुम वह लड़का सोचा है अरे तुम तुम सोचा है एक जएंट तुम अनुक है कि कि को एक जन के आया है तुम कुछ आज तो देखो आज काफी लोग सोचे हैं भाई पैन हुआ डबल सेल हुआ डबल आज तो मेरा प्रॉफिट भी होता है डबल अब तुम लोगा जो नादानी है इसको हम दूर करते हैं एक बात बताते हैं प्रॉफिट डबल नहीं हुआ या लगता है प्रॉफिट डबल हुआ या क्या हुआ डबल से कम हुआ या डबल से जादा हुआ ज़रा देखे एक बार काल्कुलेट करके क्या हुआ एक और फटा फट काल्कुलेट करें कितना आने वाला है एक का लगता है तक पता कितना आने वाला है आठ लाक अप जैसी कॉंटिबिशन ने आये आज आंक्षे तो आके मेरो को बोलता है सुना है इस साल बड़ा पेंद बेचे है हम बोला हाँ बेचे तो है आच्छा मेरे को रेंट थोड़ा ज़्यादा मिलेगा आच्छा रखता है जैसी है मेरे को बोलता है रेंट थोड़ा ज़्यादा मिलेगा आइसको ज़्यादा मिलेगा ये नहीं मिलेगा हम बोलेगा भाई सुन जब मेरा पहला साल बुरा वक्त था तुम मेरा साथ दिया था दिया था जब बुरे वक्त में मेरा साथ नहीं था अच्छे वक्त में हम आपका साथ नहीं देंगे मुझ पे हमारे तीन लाख धक्का मारके फेक दिए इसको अने ध्शन देना मेरा फिच चॉश्व क्या लगने वाला है तीन लाख यानि बने मेरा एविटी कितना बन जाएगा पांच लाख सॉरी इविई पांच लाख अब इसके वाद मरे को पेक ड़ना है इंट्रेस्ट अब मेरा EBTI है 4,60,000 अब यह जैसी 4,60,000 आया बताओ आखरे दिन कौन आ जाएंगे और मोदी जी से लड़ाई जगडा नहीं करना वो जो बाब बो मांगेंगे दे दो ऐसा हो नहीं मांगेंगे जो 4,60,000 आया इसका 50% मिर को देना है टैक्स अगर तुम दो calculate करेगा 4,60,000 का 50% क्या होता है 2,30,000 आया या नहीं पता है मेरा profit कितना बचेगा 2,30,000 आया जो लोगों ने कहा था profit हो जाएगा double आप लोग सब गलत थे एक सेन सची सची एका promise वाला बताना कोई तो सोचा होगा double हो जाएगा कोई तो सोचा होगा तुम सोचा था तुम सोचा था ये है वो बेफकू आँ ये है वो नादान लड़का जिससे सोचा था कि मेरा profit हो जाएगा double भाई profit double नहीं double से जादा हुआ एक मिनट तुम लोग यहां तक clear है भाई एक मिनट एक मिनट question तो अब अगला है आँ तुम लोग पहले बोल तो दिया बड़ा बड़ा बात नहीं ने profit double से क्यादा होगा कोई बताओ profit double से जादा हुआ इसका पूरे income statement के अंदर में दो कारण है हर बढ़ाना नहीं आज जो मेरा profit है वो double से जादा हुआ इसका कारण पूरे income statement के अंदर में दो line है चाद कोई मेरा को बता सकता है वो दो line आँ वो दो line आँ मेरा वो दो line क्या क्या है एक मिनट पहला क्या है पहला है मेरा fixed cost बताओ अगला क्या है आँ मेरा अगला क्या है interest आँ मेरा पहला है fixed cost अगला है interest सोचो सेल हुआ double variable cost भी हुआ double आ मेरा contribution भी हुआ double पर भाई यह जो मेरा fixed cost है वो तो same रह गया ना और अगर यह same रह गया तो जो अगला EBIT आएगा वो double से ज़्यादा हो जाएगा अगला EBIT अगर double से ज़्यादा होता है उसके देखो जो मेरा interest रह गया same जैनि जो मेरा EBIT है वो उससे ज़्यादा हो जाएगा आ यानि एक बात बताते हैं एक quick fire खिल रहा है सेल अगर बढ़ता है 10% variable cost भी बढ़ेगा 10 आ मेरा contribution भी बढ़ेगा 10 चल लगता है fixed cost बढ़ेगा अगर fixed cost रह गया सेम यानि EBIT दस बढ़ेगा 10 से कम बढ़ेगा या 10 से ज़्यादा बढ़ेगा अब अगला मेरा interest भी रह गया सेम यानि जो EBIT है वो उससे कई ज़्यादा बढ़ेगा और last video tax देंगे यानि EAT बढ़ेगा 10 से कई ज़्यादा तो in short मेरा बूलने का मतलब क्या कि अगर बैचान sale होता है 10 परसेंट बढ़ना तो profit 10 नहीं 10 से ज़्यादा पढ़ता है इसका कारण है दो एक मेरा fix cost एक मेरा interest का cost सुनो एक घंटा खतम कोई ऐसा है जो पिछले घंटे में जो बताया है जो पूछे वह आंसर देदेगा ठीक है एक मिनट पहले न तुमनों मेरे को पूरा class एक देखना नहीं सबका चैरह उपर एक वाज ज़रा बताना मेरे income statement का format किया था एक मिनट श्टार्ट करना पहला लाइन किसके साथ माइनस करेंगे क्या मिलेगा माइनस करेंगे क्या मिलेगा EBIT मेरा earning before interest and tax माइनस करेंगे क्या मिलेगा EBIT माइनस करेंगे क्या मिलेगा EAT क्या है earnings after tax अगला question sale बढ़ता है 10% profit बढ़ेगा 10 से कई का जरुवती है 10 से ज़्यादा काम चल जाएगा अब इसका कारण था कुल मिला कर दो एक कारण था fixed cost एक कारण था interest cost ठीक क्या लिखा एक से एक है मेरा fixed cost एक है मेरा interest अब एक बात सुनो पता है fixed cost जो है यह जो fixed cost है इसको हम लोग बूलते है operating nature का तुम लोग का क्या cash to statement पढ़ना हो गया सुनावा है कभी 11-12 11-12 यादे cash to होता था तीन activity का एक था operating एक था investing और एक था financing पता है यह मेरा है operating nature का पता है यह है financing nature का यह मेरा operating nature का क्यों है भाया day to day operation करने के लिए मेरे को चाहिए होता है और जो भी जगा चाहिए होता है उसके लिए मेरे को fixed cost देना पड़ा तो यह जो मेरा fixed cost है इसका nature क्या है day to day operation में लगने वाला operating nature का और यह जो मेरा interest है यह भी देखो मेरा fixed cost था और मेरा यह वाला fixed cost क्यों आया क्यों कि मेरे को कहीं से पैसा finance करना था किसे पैसा finance करना है दिबिंचर वाले से तो finance करने के लिए मिरको देना पड़ गया कुछ fix cost तो यह जो fix cost लगा है वो finance करने की वज़े से लगा इसलिए fix cost का nature क्या है financial nature का कौन सा यह वाला जो interest cost है यह मिरा है financial nature का तो यह हुआ operating nature यह हुआ financial nature एक मिनिट कौन यहां पर आना चाहेगा है कि कई लोगों ने हाथ उठाया है पर मैं सबसे पहले इंवाइट करना चाहूंगा जो सबसे पीछे-पीछे रहेगा आपको आप फड़ा फड़ा ये और कोई इनको हिल्प मत करना आज हम तीन लोग से क्वेशन पुछेएगा आओ फड़ा फड़ा और सबसे पहले आपका नाम क्या है साथी साथी यह साथी है साथी जी आप आये पुड़ा कैमरा के सामदें सबसे पहले पूरे क्लास को बताओ प्रेंशल मैनेजमेंट का डेफिनेशन सर फानेशल मैनेजमेंट में हम लोग मैनेजेरीयल एक डिद्रिमेंट बनेशा से लेता है जिस प्लैनिंग और गनाइसिंग डिरेक्टिंग इन कंट्रोली फानेशञ अधिविटीज को अीजिविटी दो टाइप का होता है एक फार्क्रोंट ऑफ पन्ट और एक होता है उत क्यूर्मेंट उसको अब्जेक्टिव होता है तू मिनिमाइस कॉस्ट और जो यूटिलाज़ेशन ऑफ फंड होता है तू में तू मैक्सिमाइस रिटर्न और दोनों को जब योड़ेंगे तो विल्ट माक्सिमाज़ेशन प्राइमेरी रहता है और एसे का अगला इनका सीड़ेशन संपाइब करेंगे एसे सिल बढेगा यसका कारण पूरी इंक स्टेट्मेंट में था मोलो क्या स्कॉस्ट और इंट्रेस। और दूनों का अलग अलग निचर बताओ दूनों का निचर क्या है और जो इंट्रेस्ट है वो फिनेंसिंग निचर क्या आपको मिलने वाला है कि मेरा आइफोल कि देनो सची में सिर्फ अपना कर लेना अज त हमको अग एक वाल देटा का बैकप लेकर तूमको दे देगा आपको मलना चाहिए और आइफ़ें का परला है तो उचन्क थाऊजन से शुरू कर सकते है आप इथा रहो या अधर काट क्यों निकोंगे इनको मिलता है 1000 जेली शेए एक बाव तो सही से बताओ तुम लोगो यहाँ पर बैठे वे किती लोगो सारा अंसर जियाद था बेरी गुड ऐसे याद रखना चलो पचास तो अब एक दम सच बता रहे हैं हम एक दम हर क्लास तो हजार रुपय देगा मिनमम हजार मिनमम हजार आप मेरा तुम लोगे बैच के लिए टार्गेट अलग रखावा है यह को आप शे लाख रुप्या खर्चा करना तुम लोगे बैच में अब एक बास सुनों आफ फट फट बास सुनों अब दोजार के लोट चलेगा 1000 का नोट दे चलेगा चलेगा पकहा तो कल 2000 का नोट लेके आंगे चलो एक काम करते है ईबसे जो भी इंसेंटिफ आएगा $2000 के नोट का 500-500 का नहीं देंगे 4 2000 के एक नोट देंगे चलेगा पर हम लोग यह वाला इंसेंटिफ स्टार्ट करेंगे 29 सेप्टेमबर से अब सुनो एक बास सुनो एक बास सुनो बहुत सुन्दर बात पताए अगर यह चीज बढ़ने के लिए हपनाएं क्यों आगर यह चीज बढ़ने के लिए अप्लाई करता है तो इस शीम गिडिने के लिए हपना बढ़ने के लिए अप्लाई करता है तो ध्यान देना यह प現在 गिरने के लिए अप्लाई करता है मतलब क्छा अगर मालों सेल कम होगा 10% तो variable cost भी कम होगा 10 contribution भी कम होगा 10 चला अगर मेरा fixed cost कम रहेगा सेम रह जाएगा यानि मेरा EBIT 10 से ज़्यादा कम हो जाएगा अब मेरा interest भी रह जाएगा सेम यानि EBIT उससे ज़्यादा कम हो जाएगा यानि ध्यान देना ये दो गजब का चीज है मेरा ये दोनों fixed cost गजब का चीज है जब अच्छा वक्त आता है ये बहुत मस्चीज है पर वही अगर बुरा वक्त आता है तो इन दोनों से खतरना कोई चीजी नहीं है अब imagine करो लगाता है मेरा सेल बड़े जा रहा है बड़े जा रहा है पर दो खर्चा ऐसा जो सेम रहता है कितना अच्छा लगेगा पर वही मालों जब मेरा सेल गिरे जा रहा है गिरे जा रहा है पर वो दो खर्चा है जो सेम रहता है कितना बुरा लगेगा तो यानि जो चीज return create करता है वही चीज risk create करता है आज तो बहुत काम करते हैं ये पूरे chapter में हम लोगों करना क्या है हम लोगों सब पढ़ लिए दो तरह का risk आया है एक आया ये operating वाला एक आया financial वाला इसके बारे में लिखते हैं दो शब और फड़ा फट खड़ा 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 अरे बोलो ना ठीक पर हम एक चीज़ अब्ज़र्फ किया है गर्स जदा अक्टिव है इस क्लास में बॉइस को मोटिवेशन नहीं एक मिनट अभी जब मौका दिया हाथ उठाने का कौन हाथ अपया है लड़ लुब अजय ठीक है आच Pent рекज़ है ठीक है चुल बहुकां करें करने क्करते हमारे छापिटर चापिट ही ले डिवरैज दिवराइज का इंप और जितना चैपिए नहींप रूत वोल दिया चलो एकाम करते हैं पहले लिखते हैं दो शाब चलो हाँ करेंगे युलू बहुत करेंगे होगा होगा पहुत जल्द होगा आज चलो एकाम करते हैं पहला लिखते हैं the term leverage बाई यह word leverage क्या था यह हम बताया नहीं अब हम बताने जा रहे है word होता क्या है the term leverage is derived from the term leverage is derived from french word liver यह जो मेरा शब्द लेवरेज है यह डिराइफ करते हैं एक french word से liver किसी को इस class में french आता है कोई भी foreign language आता है कौन सा कौन सा बोलो अरह हस कह रहे है बोलो क्या आता है नेपाली एक से तुम आता है क्या आता है इदर इंग्लिश आया हिंदी या मारवाडी या बिंगॉली या गुजराती अब भार को यह language नहीं आता इस class में एक ऐसा जन है जिसको 28 language आता है 28 इस class में एक जन है जिसको 28 language आता है तुम लोग के मन में जरूर रिचारा होगा वो महान इंसान कौन है आ वो महान इंसान आ वो महान इंसान आपको के सामने कहड़े है कौन में बनाजन और कौन आ फ्रेंच मेरे को पूरा आता है अज़ागर हम बोल के तो लोग कौन सा समझेगा मेरे साथ बोसब गिम मत खिलो तुम लो पहले समझ के आओ फिर मेरे से बात करना फ्रेंच में हम जिस देश में जाता है वहां पर उनलोग की बात करता है वो लोग पगला जाता है वो लोग भी होश हो जाता है सब मेरे को अरबिक आता है अरे वाँ क्या बात है देखो आ ये जो वर्ड लिवरेज घे रिडराइब हुए एक फ्रेंच वर्ड लिवर से और यह जो वर्ड लिवर है न यह तुम लोग का आ फिजिक्स में पढ़ावाया है क्लास 7-8 में याद आगया आ लिवर फिजिक्स में पढ़ावाया है क्लास 7-8 में आ बताओ लिवर का मतलब क्या अच्छे एक सेट एक सेट तुम लोग को याद आएगा भी हम एक चीज बनाता है बताओ यह में क्या बनाया यह हम सीसो बनाया एक सेट आज तुम लोग आज से पांच साल पहले यह वर्ट सुना है लिवर पांच साल पहले और पांच साल में तुम लोगों याद नहीं है और रंजन यह वर्ट सुना था 26 साल पहले 26 साल पहले सुने थे वर्ड लिवर याद कर एक वर्ड फलक्रम होता था यादा नहीं फलक्रम आ लिवर आ एक बहुत भारी समान था आ जो आराम स्विम लोग लिफ्ट ये शिफ्ट करते थे छोड़ो एक दूर करो आ लिवर क्या एक ऐसा टूल आ जिसके दौर एक बहुत ही भारी अब्जेक्ट हों लोग आराम से लिफ्ट या शिफ्ट कर सकते हैं इसे हम लोग क्या कहते हैं लिवर तुम लोग शाहिद भूल गया सब कुछ मेरे को याद दिलाना पड़ेगा शेम लोग शाहिद पास कैसे हुआ ओ अच्छा नहीं समझ गया कोवीड बैस था ना कोवीड बैस था तुम लोग का चलो आँ यहां लिखा लिवर डिनोटस न अबजेक्ट आँ लिवर के एक ऐसा अबजेक्ट आँ जिसको हम लोग यूज़ करते हैं एक बहुत ही भारी भरकम समान को लिफ्ट या शिफ्ट करने के लिए लिवर डिनोटस न अबजेक्ट विच इस यूसलाफ सेंग श्रीड विछ इस वर दफछन अबजेक्ट Which is used for lifting OR shifting lift करो या shift करो which is used for lifting or shifting a heavy object with little effort थोड़ा को त्यादा रहे हैं सब सुनावा या तो तो साइंस लें दिये तो यह बाद सुने साइंस ले लिए होते हैं ठीक आप मेरा अगला क्वेश्चन अब सुनो मेरा अगला क्वेश्चन इस चीज़ का यह फिनेशल मैनेजमेंट के साथ रिष्टा कैसे बना मेरा लिवर के एक बहुत ही भारी भरकम चीज़ को आराम से लिफ्ट यह शिफ्ट करने में काम आता है उसको बोलते हैं लिवर क्वेश्चन उठता है फिनेशल मैनेजमेंट में इसका क्या रेलेवेंस है अब हम चाहेगा अगला पांच मिनट प्लीज ध्यान देना पताई य मेरा एक है फिक्स कोश्ट एक मेरा क्या है इंट्रेस्ट यह एक हवी अबजेक्ट है अब यह जो हवी अबजेक्ट है इसको आराम से शिफ्ट करना है आ क्वेश्चन उपता है कैसे करेंगे अब देखो अगला पांच मिनट प्रीज पांच मिनट पांच मिनट पूई हसन में दाट तोड़ देगा बताा है एक फ्लो नहीं बनने थे तेना तुम लोग में एक फ्लो बना रहे हैं ठीक है ना पर बताए ये तीन लोग के अंदर में, इस कंपनी के अंदर में रिस्क खाली एक जन ने लिया, आ बताऊ ये तीनों के अंदर में रिस्क किसका था, ध्यान दो, ये कौन है, यश, इसका कोई रिस्क नही था, लौस आया प्राफिट आए, इसको तो 40,000 मिलेगा, हमारे क्यों लिखें आज है कि अच्छमा मेरों का हटा हो तुम लोग कहा है हम अभी धूब लिखो और यह भी हसर है अभी धूब एक मात्रा रिस्क किसे लिए अभी रूप में अभी रूप कौन है एक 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 प्राफिट डबल से ज्यादा हो जाएगा तो पता है अच्छे वक्त में एक्विटी शेयोडर को ये दोनों से प्यार हो जाएगा इसको कितना अच्छा लगेगा अब जो अच्छे वक्त में अच्छा होता है बूरे वक्त में वही सबसे बुरा होता है imagine करो अगर sale यहाँ पर 20% कम हो जाए variable cost कम होगा 20% मेरा contribution कम होगा 20% अब यह जाके इसको request करेगा भाई 20% पैसा कम लेना बोला नहीं हम तो उतना ही लेंगे आँ बाद में जाके request करेगा यह को वही 20% पैसा कम लेना यह जानी समझना यह दूनों चीज अच्छे वक्त में कितना अच्छा था ज्यादा पैसा नहीं मागा और बुरे वक्त में कितना बुरा है कि पैसा कम भी नहीं करता है तो यानि equity shareholder का जो return बहुत अच्छा होता है उसमें खानी दो लोग का हाथ है एक यह वाले का और एक यह वाले का क्योंकि यह लोग अभी भी देखो अड़ावा है और भाई यह चीज समझना तो बड़ा असान है कि पूरा का पूरा दुनिया 2020 में एक चीज देखकर आया था कोविड आ कोविड में याद है पूरा lockdown हो उसमें तो सारह बिजनस बंथ हो गया अब पता है हर एक बिजनस सफर किया प्रमेन वो ब्यूस किया जिसमें विक्सकोस्ट था कारण कैड़ बिजनस बन्थ हुआ यहा है पर भाई पाई मेरे आप पढ़े जा राह विरू सेल कुछ हो नहीं रहा है पर मीरे को दिना पढ़ पढ़ाने के लिए जो मेरा लास्ट सैलरी डॉन था जॉब में वो सा 48 लाक रुपीस पर रिनम, 48 लाक रुपीस का मेरा सैलरी था वह हम 2013 का बात चल रहा है, हम उस्ते में त्यागे और आय पढ़ाने के लिए, आज जवाई पढ़ाने के लिए तो मिरे को ध्यान है पहला टर्म में हम कॉस्ट पढ़ाया, एफम पढ़ाया, लॉप पढ़ाया, और ये चारो सब्जेट का मिलाकरम फीस दिया था 3500 रुपया, चारो का मिलाकर दिया था 3500 रुपया, और पता है पहला टर्म में कितने अब जो 21,000 रुपया मिला हम घर में गया हम पापा को दी हैं बोला पापा 21,000 रुपया बोला क्या चीज है यह हम बोला पापा अगले च्छा मेने के इंकम कि जो एक वा स्टुडिंट आगे हो तो च्छा मेना पड़ेगा अपने एक्जाम देगा फिर अगला सेशन आएगा सऩय मेने के इंकम्का इंकम हमोगा अब क मैरवाड़े नहीं त मार वाड़े नहीं है लैंडोड आया हम भी आप अंदर आओ अंदर आओ अंदर आओ अब आदे को गिनो कितने बच्चे एक वारा की गिनो आओ आओ की गिना एक दो तीन चार पांच है हम रहे को छे बच्चे लोगे 3500 रुपया दी हैं खाली 2000 मिला है अब 2000 में अगर आप रेंट लोगे बताओ में को क्या बचेगा मैं क्या खाऊंगा कुछ नहीं बचेगा में पास आप लोगे बुला हमें लूँगा वो मेरे को छूड़ा नहीं वो बोला नहीं हम लेंगे आप बोला हम लेंगे तो हमको देना पड़ गया हमको 15,000 रुपया पर मंद जो रेंट उससे में बाठ था आप देना पड़ गया अब इमाजिन करो जो रेंट मेरे को कितना बुरा लग रहा होगा हैं तो पीना पिना किया है कि व nu 21,000 रुपीज 6 मैने का उससे में जो रैंट मांगने आता था हर महना कितना बूरा लगता था पर हम बात बताते हैं अगला session में हुआ 50 student, 6 से हुआ 50 पर rent अभी उतना लग रहा है, तो पता है उस से में rent देना थोड़ा कम चुब रहा था, आहाँ उसके अगले time में हुए 100 student, पर rent उतना ही लग रहा है, अब तो rent बिल्कुल नहीं चुब रहा है, उसके अगले time में हुआ 100 के बाद 20 से, 200 के बाद हुआ 500, 500 के बाद हुआ 1000, तो मेरे को 6 तम लगा था, 6 student से 1000 पहुचने में, तो जो पहला session था, उसमें मेरे को fixed cost कितना चुबा था, पर 50 में कम चुबा, 100 में और कम, 200 में और कम, 500 में और कम, 1000 में तो बिल्कुल नहीं चुब रहा था, यानि imagine करो fixed cost ऐसा खतरन अधर बात है, आप बुरे वक्त में यह चीज बहुत वो कर देता है, पर अच्छे वक्त में दिल लेके जाता है, कितना अच्छा लगता है, अब problem यह है कि जो fixed cost है, वो अच्छा भी है, वो खराब भी है, अच्छे वक्त में अच्छा है, बुरे वक्त में बुरा है, अब अच्छे के लिए तो पैदा हुए है सारा खराब हमारे साथ होने वाला है यह कोई फिनाशल मेनेजमेंट भी पढ़ाता कि अच्छा भी है सब को यह पढ़ाता है और अच्छा वक्त में बात करें तो इससे बढ़िया चीजी नहीं है पर अच्छाई को तो लोग देखते ही ह नहीं है दुनिया का नियम है सब को बुराई को देखता है और जब बुराई को देखता है तो इसलिए पता है इन दोनों को क्या बूला जाता है सबसे बड़ा रिस्क है किसके लिए एक्विटिश होल्डर के लिए इस रिस्क का नाम क्या है ऑपरेटिंग रिस्क को यह वा पका ना चुल अभर काम करते हैं प्रिखा वापस से दोशब किता सुंदर बात है फिक्स उस्ट कभि फिक्स कॉस्ट को इस नजरिये से को zu अ तुम किसको किस नजरिये से देखती है क्या Kaiser इंटाईशल मानेजमेंट इंदाईशल मानेजमेंट in financial management leverage क्या denote करता है risk जो किसने लिया equity वाले ने लिया कौन सा लिया दो लिया एक operating fixed cost वाला एक financial fixed cost वाला तो एक का नाम है operating risk एक का नाम है financial risk आपका नाम क्या है रजट रचित अगरवाल international management leverage denotes the risk undertaken by equity shareholder by investing in a company आप मेरा leverage क्या चीज़ को denote करता है risk को denote करता है जो एक equity shareholder लेगा क्यों को एक कंपनी में invest किया अब सेल के कम होने पर हर चीज़ कम हो जाता था विचारे मोदी जी भी कम टैक्स लेते थे पर ये दोनों अड़ावा था ये दोनों वोला मुतना ही लेगा तो ये दोने तो रिस्क है तो मेरा रिस्क है दो तरीका का पहला है पॉइंट नम ऑपरेटिंग रिस्क हिएा ऑपरेटिंग रिस्क और गासक Newman वे था हिए अपर्परल स incarcerated दो तरीका का मेरा पहले बाले का नाम क्या है ऑपरेटिंग रिस्क अचो अपरेटिन जिसका नहीं पूरा पूरी प्राक्टिकल आई दिनोड दिसक आविचराइज दूटू अपरेटिंग फिक्स्ट इंकर्ड इन दे टो दे ओपरेशन एक्जामपल हो गया रेंट या हो गया इंशॉरेंस या हो गया सैलरी और पर्मनेंट स्टाफ यानि जो जो मेरा फिक्स्ट है जो हलका सा टस से मस नहीं होगा वही तो रिस्क है कब अगर वाईचान सेल कम हो गया तो यह लोग तो उतने ही रुपया मांगेगा क्वेशन उठता है इस ओपरेटिंग डिसको मेजर कौन करता है डॉल कोई एक वार गेस करेगा डॉल का फिल फॉर्म क्या आपका राम क्या है शिवा मागरवाल डॉल का फिल फॉर्म है डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लिवरेज यानि ऑपरेटिंग डिसको कौन मेजर करता है ऑपरेटिंग लिवरेज और मेरा क्वेशन उठते है ऑपरेटिंग लिवरेज का फॉर्मूला क्या है बहुत ही मासूम फॉर्मूला है अब देखो दो तरीका है एक हम पहले फॉर्मूला सिंपल बता दे एक इसका पूरा डेरिवेशन बताए आ तुम लोगों किसमें इंट्रेस्ट है आपहले क्यों आया क्योंकि operating fixed cost था अब ये operating fixed cost की वजह से जो रिस्क आया वही है मेरा operating leverage इसको Calculate करने का फॉर्मूला है और व्यों ये fixed cost के पहले क्या आता था contribution पर ये fixed cost के बाद क्या हो गया EBIT यानि fixed cost को कितना EBIT में convert कर दिया वही तो रिस्क है पता इसका formula क्या है contribution divided by EBIT contribution divided by EBIT अगर तुम तो calculate करो यह पता कितना हैगा 4 lakh divided by 1 lakh 4 lakh divided by 1 lakh क्या होता है 4 तो पता है operating leverage आएगा 4 times यह क्या बताता है कि जो भी profit था वो 4 times कम हो गया यह fixed cost के आने की वज़े से मेरा profit 4 गुना कम हो गया सुचो अगर यह नहीं आता तो 1 lakh का 4 times 4 lakh रहता ना पर यह आया इसी लिए तो 1 lakh हो गया तो मेरा यह degree of operating leverage क्या बताता है इस fixed cost के आने की वज़े से मेरा profit कितना times कम होता है इसके उपर में क्या है contribution divided by इसके नीचे में क्या है EBIT यह same logic लगाते है कि कोई मेरे को अगला formula बताएगा यह है financial fixed cost कोई बताएगा financial leverage का formula क्या बनेगा EBIT divided by EBT बस यह दो इस formula पर हमारा chapter खदब होता है यह formula ऐसा आया क्यों इसका derivation हम जरूर बताएगे आज नहीं कल नहीं फटसो बताएगे चुले काम कर यहां लिखते है डॉल का formula यह किसकी वज़े से आया था वो operating fixed cost इसके उपर में क्या आता है contribution divided by इसके नीचे में क्या आता है EBIT यानि fixed cost के पहले contribution क्या था इसके आने की वज़े से profit क्या हो गया contribution by EBIT कितना time square कम किया अगला दिखते है financial risk मेरा अगला लिखते है point number two financial risk मेरा financial risk क्यों आता है क्योंकि किसी से पैसा finance किये इस वज़े से आता है और किसी से पैसा finance किये थे debenture वाले से उसी को तो fixed cost देना पड़ा था तो यहां लिखते है a company may raise long term fund from various sources like debentures a company may raise a long term fund from various sources like debentures a resulting in fixed interest cost यानि जैसे income statement में fixed cost आता है वो risk लाता है मेरा पहला था day to day operation वाला यह हुआ financial वाला इसको measure कौन करता है DFL कोई बताए का DFL degree of financial leverage यह किस वज़े से आया था यह financial cost की वज़े से आया था तो formula क्या बनेगा इसके उपर में EBIT इसकी वज़े से क्या बन गया EBT तो मेरा formula क्या एगा EBIT divided by EBT हम लोग इना तीन टम पहले एक student थी वंदना बोलके जम यह formula लिखा था EBIT वा EBT उसका अगला question था sir EBT तो cut जाएगा ना तो ऐसा खतरदाक maths इस class में किसी का नहीं है ना चुल अनुवेज यह था मेरा EBIT वा EBT आँ बस लास्ट में लिखते हैं एक word DCL आँ पता है DCL का full form क्या होता है degree of combined leverage यानि एक है खाली operating एक है खाली financial दोनों को जोड़ देंगे क्या मिलेगा combined leverage इसका formula थोड़ा सा ना मैस लगाना इसका formula होता है doll into DFL कोई एक बार doll into DFL को एक साथ में multiply करके मेरेको formula बता पाएगा doll क्या है contribution by EBIT मेरा DFL क्या है EBIT by EBT यानि DCL क्या है contribution divided by EBT समझा नहीं दुनों कट गया क्या है contribution by EBT और यह सारे के सारे leverage को हम दोग rupees में नहीं बोलते हैं कैसे express करते हैं time क्योंकि रूपया रूपया कड़ गया कुछ नहीं बचा है आउल लेबरेजस्ट ए इस्प्रेस्ट इन टाइम्स आँमेरा ओल लेबरेजस्ट इस्प्रेस्ट इन टाइम्स ठीक है यहां तक शोनों कौन मेरे को अंसर देगा जितना हम अभी तक बटाया है खाली उतना से मिसे तुम लोग यह हाथ क्यों उठा रहे हैं तुम लोग का एक्सपेक्टेशन है कुछ तुम लोग से जरूर पूछेगा उस समय को में गर्ल से पूछें किसी बॉइस से ठीक और रुको पर एक मिनिट बाद पहले यहां तक लिख लिया आँ सुनने एक और सब का चैरों उपर आपको एक मेरे को बिना देखे मेरे को सबसे पहले इंकम स्टेट्मेंट का क्या मिलेगा माइनस करेंगे क्या मिलेगा माइनस करेंगे क्या मिलेगा आगर बैचा सेल बढ़ता है दस परसेंट प्रॉफिट बढ़ेगा आँ सेल गिरता है पांच परसेंट प्रॉफिट गरेगा पांच से ज्यादा आइसका कारण है कुल मिलाकि इंकम स्टेट्मेंट म ये है मेरा financial nature का ये जो operating fixed cost है ये create करता है operating risk इसको measure करता है doll ये financial cost create करता है financial risk इसको measure करता है DFL, कोई बिना पेश पलटा है मेरे को doll का formula बताएगा इसके उपर में है contribution divided by EBIT, कोई मेरे को DFL का formula बताएगा EBIT divided by EBIT और जैसी दोनों का combine करेंगे formula क्या बनने वाला है contribution divided by EBIT बताओ इसको कैसे express करेंगे percentage में, rupees में घाड़ी, अहाती, गोड़ा किसमें time's में, done आएगे काम करना, फड़ा-फट एक छोटा सा illustration करना, numbers calculate करना आज जो illustration है वापके book में है phase number मुझे नहीं पता, question number one one करने में एक मिनट, three करने में एक मिनट, आज का target बारा पचास देखो, cost का ना कोई भी question करते थे, उसमें time लगता था FM का generally कोई भी question आएगा, उसमें time नहीं लगता, बहुती फटा-फट होता है, income statement बनाएंगे, तीन leverage निकालेंगे, सुनो ना, एक आप प्लीज एक वारा ना, page 42, question number 1, हमारा आज का पहला, तुम लोग एक वारी इस book का design देखो न, यहाँ पे page number लिखते हैं, तुम लोगो जगा दिया गया है, copy का page number लिखो, class का date, question उठता है, r1, r2, r3 क्या है, revision 1 का date, revision 2 का date, revision 3 का, यह हमीशे black रहेगा, सही से बताओ, यह book का design कैसा लगा, मैंने राद भर जग कर दिया, जला करी design बनाया था, चलो, और नीचे लिखो learning objective, इस सम्में आप चाह सीखते हैं, चलो, अब एकाम करें, फड़ा मट देखते है, question 1, simplified income statement of zenith limited is given below, देखो, मेरा income statement बना कर दिया वाए है, क्या दिया वाए है, sale value, मेरा variable cost दिया वाए है, पता इस income statement के अंदर में, बीच में एक line उनको लिखना चाहिए था, sale minus variable contribution लिखना चाहिए था, जो नहीं लिखा हम लोग लिखेंगे, minus करेंगे fixed cost मिलेगा EBIT, minus करेंगे interest पते, एक word लिखना चाहिए था, EBIT, minus करेंगे tax क्या मिलेगा, EAT, calculate करना है DOL, DFL और DCA, चाहिए रखता है, हो जाएगा, सबसे पहले income statement जो गंदा तरीका से लोग बनाया है, हम लोग उसको fair करेंगे, तो यह contribution और EBIT लिखकर दिखा दे, और बाद में तीनों values calculate करेंगे, हम चाहिए एक वार आप लोग income statement बनाएं, बाद में तीन leverage अपने आप calculate करें, तो देखो contribution का value तुम निकलेगा कैसे है, आणि mental math ने, exam में कोई भी calculation करो ना, भरी, contribution कैसे है नीचे note में दिखा दो, कि 10, 50, minus 7, 67, वो भी चलेगा, हाँ, हाँ, कुछ भी चलेगा, either income statement दिखा दो, पूरा बना कर, या जो contribution और EBIT जो आता है न, वो कैसे है, वो नीचे note में दिखा दो, तुम लोग क्या करें, income statement बना रहे की नहीं बना रहे है, बना रहे, श्रवम ने कहा, बनाईए, श्रवम, आपकी बातों, को मैं सर आपकी पर रखता है, हर्शित मोलता है, सुपर्ब, context समझ नहीं है, बिल्कुल, यह वर्ड, EBIT, वर्ड, EBT, वर्ड, EAT, standard abbreviation है, हम लोग यूज़ कर सकते हैं, चलो एक काम करें, इसी income statement को हम लोग अपने तरीका से बनाते हैं, स्टार्ट करते हैं, question number one, start करेंगे sale value के साथ, question में sale value कितना दिया वाए है, 10.50, minus करेंगे variable cost, 7,67,000, क्या मिलेगा, contribution, सुनो ना कोई calculate किया है, क्या, यह एगा 283, बस आखरी question 3, one हो गया, income statement नहीं बनाया था ना, हम बना रहे इसलिम को टाइम लग रहा है, मेरा fixed cost है 75,000, चलो minus करते हैं, fixed cost, यह मिरे को क्या मिलने वाला है, EBIT, EBIT से हम लोग minus करने वाले हैं, interest, जरा देखो, interest का value कितना दिया वाए है, 110, यानि मिरे को मिलने वाला है, EBIT कितना आने वाला है, 98,000, minus करेंगे tax, अब even though question में tax का amount दिया वाए है, अगर नहीं भी दिया रहे हैं, तो हम लोग calculate कर लेते, कि question में tax का rate दिया वाए है 30%, और tax हम लोग हमेशा किस पर calculate करते हैं, जो last में profit बच जाए, last में profit क्या बचा था ये, इसका 30% निकालना, exact होई value आएगा, कितना निकाला वाथ हाथ, 29,400, तो मेरा EAT में कितना आ जाएगा, 68,600, एक और मेरा income statement बन गया, इसके बाद मेरे को calculate करना है, तीन leverage, एक आएगा doll, एक आएगा DFL, एक आएगा DCL, अब doll किस वज़े से आता है, इस cost की वज़े से, तो formula में किया आएगा, इसकी उपर contribution, divided by EBIT, हाँ, 2 decimal, contribution is 283, divided by 2,08, सुनो ना, कोई calculate के तो बताओ ना, कितना आएगा यह, 1.36 times, जा आया है times में, मेरा अगला है DFL, यह DFL किस वज़े से आता है, इस interest की वज़े से, तो DFL का formula क्या बनेगा, इसके पहले जो profit था EBIT, पर भाई, इसकी वज़े से, यह EBIT बन गया, तो यह मेरे profit को कितना times कम किया, EBIT by EBIT, तो formula दिखते हैं, EBIT divided by EBIT, यह एगा, 2.8000 divided by EBIT कितना है, 98,000, कितना बुला, यह एगा, 2.12 times, अब DCL को calculate करनेगा, दो तरीका है, एक डॉल इंटू DFL कर दो, यह नि 1.36 into 2.12, एक यह तरीका है, यह मेरा अगला तरीका क्या है, contribution by EBIT करो, तो हम लोग लिखते हैं, contribution divided by EBIT, contribution है 283, EBIT है 98, अगर आप लो calculate करोगे, तो यह आने वाला है, 2.89 times, बोलो, तुम लोगा, यह वाला rate हुआ, अरे बोलो ना, करना आज का last question, question 3, उसी के साथ आज का class होता है, खदाम, और देखो, अब सिंस group 2 का, हम लोगा शुरुआत हुआ है, तो हम चाहेगा न, at least तुम लोग डेली basis पे, एक वार पक्का revise करते चलो, और यह honestly उतना difficult है, subject, संग-संग में revise करते वे चलेगा न, एकदम ठीक रहेगा, इको की वज़े से नहीं आता, कि उसमें कुछ नंबर काट लेता हुआ है, यह उसमें 15 नंबर का practical आता है, चलो, start करते हैं हमारा आज का, आखरी question, question number 3, यह question number 3, वैसे तो easy है, अब देखो, जिसमें tax नहीं है न, तो वापे हम लोग interest statement, खाली, ebt तक बनाएंगे, आख, नहीं, वो 18 ही होगा, कारण के हम वैसे ही पता है, मेरे को कोई भी leverage निकालने में दोनों का कामी नहीं है, तो अगर leverage calculation करना है, मेरे को खाली ebt तक ही चाहिए, tax ना भी देतों नहीं है, खाली ebt तक बनाकर छोड़ देना, आणेगे, जहां पर tax है ही नहीं, वाँ पर खाली ebt तक बनाकर खाथे, हाँ, तब बनाने है, भाई हमको पता नहीं है, चुल अब एक काम करें, question 3 देखते हैं, इसमें एक twist है, देखते हैं, यह twist आप लोग समझ पाते हैं, variable cost, कितना हैगा, अब भाई देखो, अगला लाइन में क्या बूलता है, मेरा sale to variable cost ratio है, 150%, नाम खुद बता रहे है, sale to variable cost ratio, ratio हमेशा divide करके मिलता है, नाम है, sale to variable cost, तो पता है formula क्या बनेगा, sale divided by variable cost, यह कितना दियाव है, 150%, अब यह percent में कब आया होगा, जब इंटू 100 की होंगे, तो इसको इंटू की होंगे 100 से, तब यह क्या होगा, 150, देखो, sale value मेरे को 60 lakh पता है, जैसी sale value यहाँ पे 60 lakh डालेंगे, मेरे को पता है क्या मिल जाएगा, variable cost का amount, जैसी यह 60 lakh यहाँ पर डालेंगे, variable cost गया इधर, 150 गया इधर, तो 60 lakh into 100, divided by 150, क्या मिल जाएगा variable cost, अगर तुब लोग calculate करके देखेगा, मेरा variable cost कितना आने वाला है, 40 lakh, sale आ गया, variable cost आ गया, मिल जाएगा, contribution 20 lakh, आ मिरे को contribution के बाद minus करना है, fixed cost, क्या लिए है, and fixed cost other than interest, यानि interest के अलावा, जो पहला fixed cost है, वो दियावा है, 5 lakh, आ जैसी minus करेंगे, मिल जाएगा EBIT, अब आगे बोलता है, company has 11% debenture of 30 lakh, ध्यान देना, debenture एक तरह का loan है, और debenture अगर एक तरह का loan है, उसको क्या देना पड़ेगा, interest, loan का value है 30 lakh, interest का rate है 11%, यानि interest कितना देंगे, 30 lakh का 11%, मिल गए interest, क्या मिल जाएगा EBIT, अब question में, ना tax दिया है, ना उसका जरुरत है, क्योंकि कोई भी leverage में, परायास करें, इतना जल्दी क्यों हो, आज यहाँ नहीं, बस आज इतना ही करेंगे, एक तुम लोग के लिए homework रहेगा, question 4, देखो कोई भी question करेगा ना, दोई मिनिट लगेगा, यह chapter यह ऐसा है, question 4 रहेगा आपका homework, प्रीज एक वाँ ट्राई करना, मीन वाइन हम question number 3 कर रहे हैं, कम से कम 5, कभी कभी 10, कम से कम 5, और जेनरली 10 माख काता है, कभी 5, जेनरली 10 माख काता है, आज चुलो श्राट करें question 3, इसका डेली का निया हम है, पता निया है, आज मेरा सेल वालु दिया है 60 राइक, आज मेरा variable cost कैसे आया था वो ratio से, यह working नीचे दिखा देंगे, वालु कितना था 40 राइक, कैसे नीचे रूट में दिखा देंगे, आज उपर भी दिखा सकते हैं, तुम bracket में दिखाना चारी है क्या, तो एको sale by variable cost into 100 है 150, sale value 60 राइक है, तो variable cost इधर जाएगा, 150 इधर आएगा, तो 60 राइक into 100 by 150, जाएगा 40 राइक, मिरको क्या मिलेगा, contribution, contribution में माइनस करने वाले हैं, fixed cost, देखो मेरा fixed cost कितना दियावा था, other than interest, यानि interest के अलावा जो मेरा fixed cost है, वो कितना दियावा है, पांच अलाग, ये मिरको मिलने वाला है, EBIT, EBIT में माइनस करना है, interest, interest किसको देंगे, जिससे लोन लियत है, debenture के एक और नाम लोन था, लोन या debenture का वालु कितना दियावा है, 30 लाक, interest rate है 11%, तो 30 लाक को देना है, 11%, यानि कितना देने वाले हैं, 3,30, मिरको सीरा मिल जाएगा, EBIT जो आने वाला है, 11,70, अब बैचास हमारे question में, अगर tax rate देता तो जुरूर माइनस करते हैं, पर वह या है नहीं, तो अगर नहीं होना, जो और सी tax देने का, मिरको तो शौक नहीं है, मेरे income statement है पर खतम करता, डॉल, DFL, DCL, खुद अपने आप calculate करता, समय है, आखरी, तीस सेकेंड, सुनानेगा नहीं, चलो मेरा doll, आँ मेरा doll देखो किसकी वज़े से आया था, ये वाले fixed cost की वज़े से, तो formula क्याएगा, इसकी उपर में contribution, divided by EBIT, contribution है 20 लाख, divided by EBIT है 15 लाख, सुनो ना, एक वार को calculate करता तो बताऊ ना, ये आएगा 1.33 times, मेरा अगला है DFL, जो मेरा financial leverage है, वो किस वज़े से आया है, वो financial cost की वज़े से, वो financial cost क्या था, interest, तो मैं देखना, interest की उपर में क्या आता है EBIT, उसके बाद ये क्या बन जाता है EBIT, तो मेरा formula क्या बनेगा, पंदरा लाक by ग्यारा लाक सतर, वन पॉइंट, तू एट, लास्ट में मेरे को calculate करना है DCL, तो मेरा DCL का दो formula है, आइदर लगाना डॉल इंट ड्येफ़ेल, जा लगाना contribution divided by EBIT, तो मेरा contribution है 20 लाक, तो मेरा EBIT है 11 लाक सतर, यह आने वाला है वन पॉइंट चलो इसी के साथ हमारा question number 3 होता है खताम और एक आपका homework है एक आपका homework है question number 4 इसका तुम लोग try करना अपने आप calculate करने का कि ये कितना आएगा answer आएगा last में 8750 try करना question number 4 अपने आप करने का कल हम लोग मिलेंगे ठीक सुनो पर तुम लोग एक promise है आज जो पढ़े हैं घर जाके करने को रिवाइस करके आएगा ठीक वह इसी वीक में होगा कल एक वार एफम कहीं क्लास है चलो दान थाक्यू सो मस्थाक्यू सो मस्थाक्यू सो मच अब अब